हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है सभी का मेरे चैनल में। आज मैं शेयर कर रही हूँ केक की रेसिपी, जिसे मैंने Parle-G biscuit से बना के तैयार किया है। बहुत ज़्यादा सॉफ्ट स्पॉन्जी केक बन के तैयार हुआ है। तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर वॉच कीजिएगा। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। केक बनाने के लिए मैंने यहाँ पे दस रुपये वाली तीन पैकेट Parle-G biscuit के लिए हैं। सबसे पहले सारे बिस्किट को हम एक प्लेट में निकाल के रख लेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने बिस्किट को निकाल लिया है एक प्लेट में। अब मैं यहाँ पे लूँगी एक मिक्सी का जार, क्योंकि हमें बिस्किट को यहाँ पे ग्राइंड करना है। तो इस तरीके से इसे तोड़ के डालेंगे ताकि इसे ग्राइंड करने में आसानी हो। तो एक बार मैं सभी को मैं नहीं ले रही हूँ। तो देखिए आधा मैंने इसका पाउडर बना लिया है। अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ आधा कटोरी से थोड़ा सा ज़्यादा चीनी, क्योंकि बिस्किट भी मीठा रहता है, अपने अकॉर्डिंग मीठा रख सकते हैं। और जो बाकी बचा हुआ बिस्किट था इसे भी मैं इसी में ऐड कर दूँगी और इसका एक अच्छा सा पाउडर बना के तैयार कर लेना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं बिस्किट का अच्छे से पाउडर बन गया है। अभी मैंने यहाँ पे लिया है एक कप दूध। तो दूध नॉर्मल टेम्परेचर का होना चाहिए, न कि बहुत ज़्यादा ठंडा या गर्म दूध नहीं लेना है। और यहाँ पे देखिए मैंने आधा दूध इसमें ऐड कर दिया है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहो तो इस बैटर को एक बर्तन में भी निकाल सकते हैं। तो मैंने बर्तन नहीं लगाया, इसी में भी अच्छे से हो जाता है। देखिए मिक्स कर लिया है, उसके बाद थोड़ा सा दूध और डालेंगे और इसे फिर से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बहुत ज़्यादा टेस्टी केक बन के रेडी होता है और बहुत सस्ते में बन जाता है। इसे मिक्स करने के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ तीन से चार ड्रॉप वेनिला एसेंस के। इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं बैटर की कंसिस्टेंसी इसी तरीके की रखनी है और कितना स्मूथ यहाँ पे हमारा बैटर बन के रेडी हो गया है। गैस पे मैंने कुकर में नमक डाल दिया है और इसे मैंने गर्म होने के लिए रख दिया था। तो अच्छे से हमें पहले ही इसे प्री हीट कर लेना है। इसमें मैं डाल रही हूँ यहाँ पे एक स्टैंड। आप इस नमक को जब भी आप बेकिंग वाला कोई भी चीज़ बना रहे हैं तो इस्तेमाल कर सकते हैं, इसे फेंकिएगा मत। और फिर से मैंने इसमें ढक्कन लगा दिया है। दूसरी तरफ मैंने यहाँ पे ले लिया है एक केक टिन। इसे हम अच्छे से ऑयल से ग्रीस कर लेंगे।
और उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है एक बटर पेपर। बटर पेपर नहीं है तो आप इसके ऊपर मैदा स्प्रिंकल कर सकते हैं और इसे भी अच्छे से थोड़ा ग्रीस कर लेंगे ऊपर से। ये काम हमें सबसे पहले करके रख लेना है। उसके बाद देखिए यहाँ पे बैटर हमारा थोड़ा फूल गया है, इसे भी रेस्ट मिल गया था। अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ एक पाउच इनो का। अगर आपके पास इनो नहीं है तो एक चम्मच बेकिंग पाउडर आप डाल सकते हैं इसमें। इनो डालने के बाद इसमें मैं दो चम्मच दूध डाल रही हूँ। अच्छे से हम इसे मिक्स कर लेंगे एक ही डायरेक्शन में। तो आप देख सकते हैं इनो डालने के बाद बैटर कितना फ्लैपी हो गया है। मिक्स करने के बाद हमें इसे ज़्यादा देर तक नहीं छोड़ना है, बस तुरंत ही हम इसे केक टिन में ट्रांसफ़र कर देंगे। तो यहाँ पे मैं इसमें आधा बैटर पहले डाल रही हूँ। ये देखिए आधा मैंने डाल दिया है। उसके बाद थोड़ा सा हम इस तरीके से इसे टैप टैप कर लेंगे। और उसके बाद मैं यहाँ पे थोड़े से ड्राई फ्रूट इसमें डाल रही हूँ। मैंने बादाम काट के रखे हुए हैं। ये ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहो तो डाल सकते हैं, लेकिन खाने में जब बीच बीच में आते हैं ना ड्राई फ्रूट बहुत अच्छे लगते हैं। और जो बाकी का बैटर है उसे भी हम इसके ऊपर से डाल देंगे। फिर से इसे टैप टैप कर लेंगे। और अब मैंने यहाँ पे ली है टूटी फ्रूटी, ऊपर से हम इसे टूटी फ्रूटी से गार्निश कर लेंगे। दिखने में भी बहुत अच्छा लगता है और बच्चे भी खुश हो जाते हैं। तो देखिए अच्छे से मैंने इसे गार्निश कर लिया है। और अब हम कुकर को देख लेते हैं। यहाँ पे कुकर हमारा अच्छे से प्रीहीट हो गया है। तो थोड़ा सावधानी से हम इसमें ये केक टिन को डाल देंगे क्योंकि कुकर बहुत ज़्यादा गर्म है अभी। और कुकर की सीटी निकाल लेनी है हमें और इसमें हम ढक्कन लगा देंगे। थर्टी मिनट के लिए हम इसे लो फ्लेम में कुक करेंगे। तो यहाँ पे थर्टी मिनट से थोड़ा ज़्यादा ही हो गया था, मैं इसे भूल गई थी देखना। तो देखिए यहाँ पे केक हमारा अच्छे से बन गया है, थोड़ा ऊपर से भी ब्राउन हो गया है, लेकिन जला बिल्कुल भी नहीं था, टेस्ट इसका बहुत अच्छा था। तो चेक करके दिखाती हूँ आपको, इस तरीके से नाइफ़ या टूथपिक डाल के आप चेक कर सकते हैं। देखिए एकदम क्लीन यहाँ पे निकला हुआ है। तो केक को निकाल लेते हैं बाहर। अभी ये पूरी तरीके से ठंडा हो गया है। तो देखिए इस तरीके से किनारे खुद ही छूट जाते हैं। तो इसे निकाल लेते हैं एक प्लेट में। और जो इसमें हमने बटर पेपर लगाया है ना, इसे भी निकाल लेते हैं।
बहुत ज़्यादा टेस्टी केक बन के रेडी होता है। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। साथ ही बेल आइकन को भी दबाइएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा। तो यहाँ पे मैं आपको कट करके दिखाती हूँ कितना सॉफ्ट स्पॉन्जी केक हमारा बनके रेडी हुआ है, वो भी बहुत ही सस्ते में। तो ये देखिए, तो मिलते हैं ऐसी न्यू रेसिपी के साथ में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।